Hello everyone, welcome to tarot world. Tarot card के रहस्यमय दुनिया। फ्रेंड्स, मिथुन राशि Gemini का March मंथ का प्रेडिक्शंस है। ओनली love reading है ये, और जिन्होंने मुझे दिया था उनके लिए मैं आफ्टर general reading दूंगी। और इस मंथ तक निकालें ट्वेंटी एट फैब तक, जिनका निकल सकता है मैं ज़रूर निकालूंगी। और चलिए देखते हैं आपका क्या आया है। Man, woman, married, unmarried both के लिए है। और ये predictions हैं फ्रेंड्स, इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। चलिए देखते हैं क्या है। पहले मैं पास्ट का आपका बताना चाहूँगी। पास्ट में बहुतों के लाइफ में ऐसा है कि बहुत प्यारा सा रिश्ता था आपका, ठीक है। ऐसा रिश्ते था कि जैसे ऐसे लग रहा था जैसे आप एक दूसरे के लिए बने हो, लेकिन अचानक से कुछ ऐसा हुआ जो रिश्ते में थे आप वो टूट गया, बिल्कुल टूट के, यानी कि बिल्कुल ख़त्म हो चुका। फिर भी आपने सपने संजोए हुए हैं, जो आपको ये फील हो रहा है कि मे भी आपके पार्टनर आ सकते हैं, तो चांसेस तो बहुत कम है, क्योंकि ठीक उसके नीचे सेवन ऑफ कप्स है जो आपको शो कर रहा है। आपने अपने पार्टनर के साथ बहुत सारे सपने देखे थे, बट वो सपने सारे टूट के बिखर चुके हैं, ऐसे कार्ड्स के थ्रू मैं बताना चाहूँगी। और फाइव ऑफ सॉर्ड्स ऐसा लग रहा है जैसे बहुत कुछ चीटिंग हो गया, उसमें थर्ड पार्टी आ चुकी है, इसलिए ऐसा लग रहा है कि फ़िलहाल तो अभी कहीं कुछ नहीं दिख रहा है। ये general reading है, किसी किसी के साथ ज़रूर resonate हो रही है। आप बहुत दिन से वेट भी कर रहे हो, स्टक हो और ये आपको समझ में नहीं आ रहा कि क्या करूँ और क्या नहीं, तो ये मैं बताना चाहूँगी कि आप अभी फ़िलहाल थोड़ा सा वेट करें, ज़्यादा नहीं वेट करना है आपको, क्योंकि ठीक फाइव ऑफ पेंटाकल्स है। फाइव ऑफ पेंटाकल्स भी शो कर रहा है कि बहुत रिश्ते में जिनका बिल्कुल टूट चुका था और बहुत ज़्यादा दुखी थे, तो उनके साथ मैं ये कहूँगी कि अब हो सकता है बहुत प्यारा सा रिश्ता आप में आप बंध हो गए और मे बी ट्विन फ्लेम रिश्ते में अब बंधने वाले हो आप, ठीक है। पहले मैं अनमैरिड के लिए ही बता रही हूँ, ये सारे जो अभी तक बताया सिर्फ अनमैरिड के लिए है वो, ठीक है। आफ्टर, uh, उन general reading में पहले अनमैरिड then married के लिए मैं बताऊंगी, both boys and girls both के लिए है। और ऐसा लग रहा है जैसे अब, ए, जो आप स्टक थे अपने लाइफ में, मे बी आपके लाइफ में कोई एक आ चुका है या आने वाला है, ऐसा कार्ड्स के थ्रू दिख रहा है। और बहुत जल्दी एक जो गॉड के तरफ से आपके गॉड जिस, जिस पे आप बिलीव करते हो उन्होंने आपके लिए भेज रहे हैं, वो एक नया नया सवेरा आपके लाइफ में होने वाला है, ऐसा कार्ड्स के थ्रू मुझे दिख रहा है। और ये मैं कहना चाहूँगी कि एस ऑफ स्वॉर्ड्स ये शो कर रहा है कि अब आप फाइनेंशियली जो आप love, मान लीजिए आपके पार्टनर फाइनेंशियली हो सकता है कि फाइनेंस को या जॉब को लेके या कुछ इस तरह का स्टक थे और अब वो आपके साथ रिश्ते में नहीं आ रहे थे, तो अब आएंगे वो। मे बी आप उन्हीं के साथ एक नई शुरुआत फिर से करने वाले हो, ये कार्ड्स के थ्रू लग रहा है मुझे। और सिक्स ऑफ पेंटाकल्स भी ये शो कर रहा है कि आप जितना जिन अपने पार्टनर को जितना प्यार दे रहे थे, प्यार कर रहे थे, मे बी वही अब फिर आपके लाइफ में फिर से वो रिवॉल्व होके आ रहा है, यानी फिर से वो घूम के आ रहा है आपके पास, ठीक है। जितना दिया था वही चीज़ अब आपके पास लौट के आने वाला है, वही love, ठीक है। ये सारे अनमैरिड्स के लिए हैं ये सारे कार्ड्स। और बहुत कोई तब ट्विन फ्लेम रिलेशंस में आ रहे हो, जो एक आत्मा का आत्मा से संबंध है, उनके साथ ऐसा रिलेशन में आप बंधने वाले हो। और मे भी बहुत कोई तो ऐसे होंगे क्योंकि बहुत मजबूती से खड़े हो और जो गॉड ने आपके लिए सोचा हुआ है, बिल्कुल जो बिल्कुल टूट चुका है, बिखर चुका है और बहुत दिन से वेट कर रहे थे, बहुत से सपने संजोए थे, तो उनके लिए मैं स्पेशली कहूँगी कि आपके लिए एक नए रिश्ते में बंद हो गया, ठीक है, जो आपके लिए ही गॉड ने बनाया है। और मैरिड के लिए ये कहूँगी कि मैरिड ऐसा लाइफ में ऐसा लग रहा है जैसे शुरुआत के दिनों में तो बहुत प्यार भरा रिश्ता था, बिल्कुल टूट, लेकिन अब जो है ऐसा लग रहा है कि इन अभी अभी के सिचुएशन में भी आप बहुत कुछ बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा यानी कि बिल्कुल टूट के जो बिखरना होता है ना, वो कहते हैं कि वो हो गया। आप बिल्कुल यानी इतने स्टक हो, यानी कुछ सोच नहीं पा रहे हो आप कि क्या करूँ क्या नहीं। आपने आफ्टर मैरिज बहुत किया अपने फैमिली के लिए, अपने इन लॉज के लिए बहुत किया। ये लेडीज़ के लिए मैं स्पेशली बोलना चाहूँगी, बहुत किया। और मे बी आपको ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल अब ख़त्म हो गया है रिश्ता और कुछ नहीं, लेकिन अब आपके वही चीज़ जो आपने इतना वर्क किया अपने ऊपर, तो आप भी थक चुके, परेशान हो गए, ऐसे कार्ड्स के थ्रू लग रहा है। तो मैं ये कहूँगी कि अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये मैरिड लाइफ के लिए, मैन वुमेन बोथ के लिए, जो अब परेशान हो रहे थे कि क्या होगा आने वाले समय में, क्या नहीं होगा, तो ये मैं कह दूँ कि सिक्स ऑफ पेंटाकल्स से शो कर रहा है कि आपके आने वाले टाइम में अब फिर से वही प्यार आपके लाइफ में आने वाला है। जो भी दुखी हो रहे थे, बिल्कुल टूट चुका था रिश्ता, तो वो भी फिर से आपका, आप दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हो, ठीक है। ये मैरिड लाइफ में क्या बता रही हूँ मैं, बहुत कोई ऐसे हैं, बहुत कोई ऐसे हैं जो बिल्कुल अकेला अकेलापन फील कर रहे हो। ये स्पेशली मैं मैन के लिए बोलूँगी कि जो भी Gemini में हैं और देख रहे हैं मेरे व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर्स, बहुत बहुत कोई ऐसे हैं जो खुद को अकेलापन फील कर रहे हैं, बहुत यानी कि अपने वर्क को लेके। ऐसा हो सकता है कि जैसे आप, आपके हस्बैंड हो या वाइफ हो, अलग अलग रह रहे हो गए अभी काम को लेके, हो सकता है अलग से, यानी कि कहीं ट्रांसफ़र हो चुका है जिस वजह से अलग रह रहे हो अभी, मे भी कुछ इस तरीके का दिख रहा है मुझे कार्ड्स के थ्रू। और बहुत कोई ऐसे हैं जो अंदर से बहुत ज़्यादा सब मैंने पैसा होते हुए भी फिर भी अकेलापन, बहुत दुखी हो रहे हो, बहुत अकेला फील कर रहे हो आप, जैसे पार्टनर नहीं है। बहुत हो के तो ऐसा लग रहा है कुछ तो कुछ ऐसा हुआ था जो पार्टनर नहीं है, ठीक है। लेकिन ये मैं कह दूँ कि आने वाले समय, क्योंकि किंग ऑफ वैंड्स बहुत कुछ ऐसा शो कर रहा है। और एंजल की तरफ से भी आया था कि इन नियर फ्यूचर आप लोग की लाइफ में बहुत कुछ चेंज होने वाला है, अबेंडेंस आने वाली है। मे बी अगर कहीं कुछ किसी को नहीं दिख रहा है तो चूज़ अ न्यू डायरेक्शन आ रहा है, इस चीज़ को आप समझें और इमीडिएट अपने लाइफ को चेंज करने की सोचें, ठीक है। बिल्कुल स्ट्रेंथ है, अब आप पूरी तरह से यानी लवर्स का कार्ड है, स्टार का कार्ड है, आप पूरी तरह से आपने जो होप रखा हुआ है वो होप आपका आने वाला समय आपके लिए बहुत बेहतरीन होगा। मे बी आपको किसी की हेल्प की ज़रूरत है, आप हेल्प ज़रूर लें, हेल्प ज़रूर लेना है। और आपके सामने जो आप वेट कर रहे थे ना, बहुत कोई वेट कर रहे हैं, तो आपके सामने एक सच्चाई नज़र आएगी और आप इमीडिएट स्ट्रेंथ में अंदर से मजबूत होगे और खड़े हो जाओगे। फिर आपको बिलीव हो जाएगा कि मेरे गॉड ने बहुत अच्छा किया था, जो अगर ये रिश्ता ख़त्म हो चुका तो मे बी थर्ड पार्टी आ चुकी थी। और अनमैरिड हैं तो मैं ये कहना चाहूँगी कि आपको समय रहते ये चीज़ पता चल गया, ठीक है। चलिए अब देखते हैं, general reading था, मे बी resonate ज़रूर हो रही होगी किसी ना किसी के साथ। अब चलिए देखते हैं, सभी हाँ है ten six nineteen seventy four and nine seven nineteen seventy two हैं। तो ये मैं कहना चाहूँगी आप दोनों में भी मैरिज करना चाह रहे हो या कुछ भी ऐसा है तो आप कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हैं, कहीं से कोई डाउट नहीं है आपके love लाइफ में आने वाले समय में। यानी कि आपने शायद मे भी अपना क्वेश्चन तो दिया नहीं था मुझे, तो मैं ये कहना चाहूँगी आप लोग का love लाइफ अगर कहीं कुछ ऐसा था, अभी अटके पड़े हो, फंसे पड़े हो, तो अगर अपने पार्टनर का वेट कर रहे हो या कुछ भी ऐसा है तो आपकी लाइफ में खुशियाँ आ रही हैं, ठीक है। हाँ, बिल्कुल खुशियाँ आ रही हैं, ऐसा कहीं कुछ नहीं है। और ये शो कर रहा है, येस का कार्ड भी आया है, इन नियर फ्यूचर आपकी लाइफ में सब कुछ आपके अकॉर्डिंग होगा, ठीक है, बिल्कुल बहुत अच्छा होगा। सन का है, नंबर भी वन है और सन का कार्ड भी आया है, इसलिए आपकी लाइफ में खुशियाँ अब आने वाली हैं, ऐसा कहीं कुछ नहीं है, ठीक है सभी जी। चलिए अब देखते हैं कौन है। ओमकार हैं और रिकॉन्सिलेशन होगा, ऐसा ऐसा लग रहा है, ठीक है। क्वेश्चन है Gemini एंड कैंसर है, eleven Feb and four March है। चलिए देखते हैं क्या है आपके कार्ड्स के थ्रू क्या आ रहा है आपका। चांसेस। अब मैं डेट ऑफ बर्थ से कहूँगी फिफ्टी परसेंट चांसेस हैं, अब कार्ड्स के थ्रू देखती हूँ क्या है नहीं है। बिल्कुल है ओमकार जी, चांसेस तो पूरी तरह से है आपका। आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा खुशियाँ ही खुशियाँ हैं, ऐसे दिख रहे हैं कार्ड्स के थ्रू मुझे, ठीक है। और ऐसा लग रहा है कि बहुत जल्दी ही आप दोनों का इन फ्यू मंथ्स हो जाना चाहिए। आप खुद पे बिलीव रखें और अपने गॉड पे बिलीव रखें, थोड़ा टाइम में भी लग सकता है बट होगा आपका, ठीक है। आप ऐसा दिख रहा है कार्ड्स क्योंकि आपकी लाइफ में खुशियाँ बहुत हैं और बहुत happy होने वाले हो आप, बहुत happy आने वाले समय में बहुत happy रहोगे। और कार्ड्स के थ्रू भी लग रहा है कि थोड़ा टाइम लगेगा बट हो जाएगा आपका, ठीक है। मे बी आप कांटेक्ट में आने की कोशिश करें किसी के फ्रेंड सर्कल के थ्रू या आपका कहीं कुछ ऐसा दिख रहा है तो मे बी आप कर सकते हैं, आप बातचीत का कहीं भी किसी तरह का ऐसा है तो, क्योंकि ईयर नहीं है आपका इसलिए मैं ये कुछ बता नहीं सकती हूँ। सिर्फ डेट ऑफ बर्थ से मैं ये कह रही हूँ कि fifty percent date of birth से चांसेस है, कार्ड्स के थ्रू तो बहुत ज़्यादा अच्छा आया है इसलिए येस है और हो जाना चाहिए जल्दी ही, ठीक है। ये प्रेडिक्शंस हैं, फिर भी मैं ये हमेशा कहती हूँ प्रेडिक्शंस होते हैं ये, और ये हमेशा ऑप्टिमिस्ट रहें, ठीक है, और हमेशा गॉड पे बिलीव रखें, अपने गॉड पे। चलिए देखते हैं अब क्या है। बांद्रा है, बांद्रा जी हैं और उनके हस्बैंड के साथ अभी एक डेढ़ साल से अलग रह रहे हो आप, फ्यूचर में साथ रहेंगे। Date of birth twenty two twelve nineteen eighty two and twenty eight two nineteen eighty four है। बिल्कुल रहेंगे, बिल्कुल पॉजिटिव रहें, बिल्कुल होगा आपका, सब होगा, बहुत अच्छा होने वाला है हर चीज़, ठीक है। कुछ निगेटिविटी है आपका तो वो ख़त्म हो जाएगा। थोड़ा सा मैनिफेस्ट करें आप, मैनिफेस्ट अगर कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं कर रहे हैं तो बिल्कुल करना शुरू कर दें आप। मैंने वीडियो अपलोड कर रखी है, आपने आपने ज़रूर देखना है वो, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत जल्दी आप है एक happy फैमिली बनने वाली है आपके फिर से, ठीक है। एक साथ रहेंगे, खुशियाँ पूरा एकदम हम यानी हर चीज़ से जो कहते हैं ना परिपूर्ण होना, वो चीज़ आप हो गए। और बिल्कुल तैयार हो जाएं, समय आ चुका है आपका। और जो भी डेविल एनर्जी थी, जो भी निगेटिविटी थी, उसको बिल्कुल यानी कि साइड कर दें, ख़त्म कर दें, उसको मैनिफेस्ट करें और अपने गॉड पे बिल्कुल बिलीव रखें। बहुत जल्दी होने वाला है आपका, ठीक है, नेक्स्ट फ्यू मंथ्स में। और ख़ुद पे बिलीव रखें, अपने गॉड पे बिलीव रखें और तैयार कर तैयारी शुरू कर दें आप, बस ये समझ लें। और बांद्रा जी आप मैनिफेस्ट ज़रूर करें, ठीक है। थोड़ा सा मैनिफेस्ट एंड मेडिटेशन करेंगे तो जल्दी हो जाएगी आपकी। मे बी विज़न क्लियर हो गया होगा बांद्रा जी, जो भी है, यानी कि आप दोनों बहुत एक दूसरे को बहुत प्यार करते हो, ऐसा दिख रहा है कार्ड्स के थ्रू। लेकिन कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है, बट वो बहुत अच्छा हो जाएगा। जो अलग रह रहे थे ना, वो बिल्कुल अब पास हो जाओगे, आप साथ में आ जाओगे और बहुत happy फैमिली होगी, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कि इनका है twenty nine four two thousand one, personal and professional आपको रीडिंग चाहिए। चलिए देखते हैं पर्सनल क्या है आपका और क्या नहीं है। ये कार्ड्स मैं जो अभी निकाला था ना बांद्रा जी आपके लिए था, जो आप बहुत परेशान हो रहे थे ना, तो ये मैं कह रही हूँ बहुत जल्दी आप दोनों एक ये कार्ड्स मैंने इसलिए और एक्स्ट्रा निकाला था देखने के लिए, मैं अपने मन के शांति के लिए, ठीक है। और बहुत अच्छा है, आने वाला फ्यूचर आपका ब्राइट है। चलिए देखते हैं उनका twenty nine four two thousand one जिन्होंने दिया था। मैं कह दूँ ये कि आपके लाइफ में आप पूरे होल लाइफ, आपकी लाइफ बच्चे, अभी तो आप एज भी कम है आपका, मैं सिर्फ बता दूँ आपकी लाइफ में हमेशा आपको पूरे बैलेंस में लेके चलना है, ठीक है। ये जो आपने पर्सनल लाइफ पर्सनल के लिए बताया था, पूरे लाइफ आपको बैलेंस में लेके चलना है और ये आपके अंदर गुण है बहुत, और बहुत इंटेलिजेंट हो आप, ये भी जान लो आप बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो। अपने दिमाग का हमेशा इस्तेमाल करना है और आपके लाइफ में जो भी काम करेंगे आपका कर्म फल ही फलित होगा। जस्टिस का कार्ड आया, जैसा कर्म करेंगे वैसा फल आपको मिलेगा, ठीक है। कभी भी ज़रूरत पड़े तो आप ज़रूर किसी का हेल्प ज़रूर लें, आपके अंदर बहुत गुण है, बहुत कुछ डिसीज़न मेकर हो आप, ठीक है, डिसीज़न ले लेते हो। और कुछ भी निगेटिविटी से हमेशा बाहर रहना है, पॉजिटिव रहें, ठीक है। पसंद आता है लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.